आज हम बात करने वाले हैं 2024 में आने वाली टॉप 5 मोस्ट एंटिस्पेटिड पाकिस्तानी मूवी के वारे में वैसे तो काफी सारी आ रही है नेक्स्ट ये लेकिन हम जो आज बात करेंगे वो सिर्फ टॉप 5 ही होंगी जो नमबर 5 पे आती है वो 2024 की लास्ट में आने वाली मूवी 100 क्रोड ये मूवी का नाम है जो के लास्ट येर ही अनाउंस की गई है और इसकी कास्ट में हम जवेद शेख सनाफखर नूर हसन और एक इंडियन एक्टरस हैं कोई ड्रामा एक्टरस हैं रहाना मलहोत्रा इसमें क की गई हैं जहां तक इसके प्लॉट की बात की जाए तो इसका प्लॉट अभी तक रिवील तो नहीं किया गया लेकिन अंदाजा लगाया गया है कि इस मूवी का प्लॉट सौक रोड के स्कैम के इर्दगिर्द ही गूमेगा वार 2 नमर 4 पे आती है वार मूवी जिसने पाकि मूवी को भी डिले होना पड़ा बाकी सारी पाकस्तानी मूवी की तरफ से कुछ डिरेक्टर्स और कुछ एक्टर्स के मसले की वज़ा से तो अब रूमर तो यहीं आ रहे हैं कि नेक्स्टियर इसे रिलीज कर दिया जाएगा वार 2 को और इसकी कास्ट में शान्शाहिद एस उसके इलावा आइशा उमर बिलाल अश्रफ और माया अली को भी कास्ट जिया गया है तीसे नमबर पर आती है मूवी नीलोफर हम सफ़र और लेजेंड ऑफ मॉलजट मूवी के बार हमें फवाद खान और माईदा खान की कमिस्ट्री फिर से ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगी कास्ट में फवाद खान माईदा खान के इलावा पैसल कुरेशी गोहर शीर बहरोस और मतिहा एहमद भी हैं इस मूवी को 2022 में ही रिलीज हो जाना था लेकिन कुछ मसले के जलते इसे भी डिले होना पड़ा और अब कि 2024 में आर्ट लास्ट रिलीज हो जाएगी नमबर टू पे जो आती है वो है दग्लास वरकर दग्लास वरकर एक पाकिस्तानी एनिमेटर मूवी है और इसके नमबर दो पे आने की सबसे बड़ी वज़ाई यह है कि मैं एनिमेशन और एनिमेटर डिपार्टमेंट का काफी बड़ा एड्माइर हूं मैं देखता हूं औ पाकिस्तानी एनिमेटर मूवी की बात की जाए तो जो लास्ट में कुछ मूवी आई हैं डॉंके किंग और तीन बहादूर की सीरीज और लेजेंड आफ अलायार की सीरीज तो वह काफी लोगों को पसंद रही हैं और लोग इसके बारे में बात भी करते हैं इस मूवी को न पाकिस्तानी एक्टर और इस मूवी को डिरेक्ट भी करेंगे और जो नमबर बार पर आती है वह अविसली उम्रोयार है इसका टीजर देखने के बाद पता चला के पाकिस्तानी भी अच्छा काम कर सकते हैं वी एफएक्स और सीजी डिवाटमेट में इसका टीजर काफी प् फर्हान अफ्तर हमजा अली अबासी सनम साइड और इसका जो में एक्टर होंगे वो होंगे उस्मान मुख्तार और सना फाकर मूवी काफी प्रॉमिसिंग लग रही है तो इसका काफी लोग वेट भी कर रहे हैं और काफी देर से वेट कर रहे हैं इसे 2022 में रिलीज होना था लेकिन अभी तक नहीं हुई तो बाकी देखते हैं अगे इस मूवी के बारे में क्या सुनने को मिलता है आज के लिए बस इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में